सैकड़ों साथी कुछ सप्ताह पहले सूडान में चल रही लड़ाई में फंस गए थे। BJP की हमारी सरकार इन भाइयों बहनों को सूडान से निकालने के लिए कोशिश कर रही थी, लेकिन Congress ने चुनावी राजनीति को देखते हुए चिल्लाना शुरू कर दिया, हो हल्ला करना शुरू कर दिया। अब आप कल्पना कर सकते हैं, दूसरा महाद्वीप, दूसरा देश, चारों तरफ गोलियां चल रही है, बंदूकें चल रही है, बम फूट रहे हैं, आग लगी हुई है, हर तरफ लड़ाई चल रही है और यहां Congress शोर मचा रही थी इन समाजों के लिए। और उसका परिणाम ये आया कि यहां की चिल्लाहट का पता वहां चलने लगा। अच्छा भाई, कुछ लोग यहां पर है, चलो ढूंढो। अब ये लोग मौत के साये में जीते थे, चुपचाप बाहर लाना था, लेकिन ऐसी Congress वालों ने गलतियां करके उनका चेहरा जगजाहिर कर दिया। Congress ने इस आदिवासी साथियों की जान खतरे में डाल दी थी। और ये क्यों किया? क्योंकि Congress चाहती थी कि सूडान में इतनी गोलियां चल रही थी, एक आध को तो लग ही जाएगी, और अगर एक आध को लग गई और वो भी हक्की पक्की आदिवासी भाई को लग गई, फिर तो उनको karnataka के चुनाव में खेल खेलने का मजा आ जाएगा। कुछ अनहोनी हो जाए, उसी का इंतजार था ताकि फिर Modi का गला पकड़ सके। लेकिन इस पूरी राजनीति में Congress एक बात भूल गई। मुझे लगता है अभी भी वो Modi को पहचान नहीं पाई है। Congress वालों को पता होना चाहिए था ये Modi है, संकट में फंसे एक एक हिंदुस्तानी की रक्षा के लिए किसी भी हद को पार कर सकता है।